मुरली अमर्त की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा मुरली अमर्त की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा बूले जीवन में हो जाए है शिव बाबा मुरली में समझाए बूले जीवन में हो जाए है शिव बाबा मुर्नी में समझाए तुम्हे देती अम शान्ती आज की तारिक है स्ताई पांच दो हजार बाइस की साकार मुरली बाबा के महवाक्य मीठे बच्चे बिचार सागर मंतन कर भारत की हिस्ट्री जोग्रफी और नई दुनिया का संबत सिद्ध कर बताओ तो कलब की आयू सिद्ध हो जाएगी परिशन तुम बच्चों को अभी कौन सी धून लगी हुई है जो मनुश्यों से भिन है उत्तर तुम्हे धुन है कि बिशव का बेड़ा जो डूबा हुआ है उसे हम सेलवेज करें सब को सची सची सत्य नराइन की कथा वा अमर कथा सुनाएं जिस से सब की उन्ती हो इतने बड़े-बड़े महल बिजली आदी सब कुछ है प्रन्तु उन्हें ये पता नहीं है कि ये सब आर्टेफिशल जूटी उन्ती है सची उन्ती तो सत्यूग में थी जो अब बाप आकर करते हैं गीत आखिर वह दिन आया आज अम शान्ती गरीब निवाज आया तो सही प्रन्तु कोई सही तित्थी तारीक नहीं लिखते हैं कोई डेट संबत तो होना चाहिए ना जैसे बताते हैं कि आज फलानी तारीक फलाना मास फलाना संबत है गरीब निवाज कब आया यह लिखा नहीं है जैसे लक्षमी नारायन सत्युक आदी में थे तो उनका भी संबत होना चाहिए इनका फलाने संबत में राज्य था लक्षमी नारायन का भी संबत है और भी सब के अपने अपने संबत है गुरु नानक का भी लिखा होगा कि फलाने संबत में जनम लिया संबत बिगर पता नहीं पड़ता यह लक्षमी नारायन भारत में रज्य करते थे तो जरूर संबत होना चाहिए इनका संबत माना सवरक का संबत लक्षमी नारायन ने सब्त्यूग में रज्य किया किस संबत से किस संबत तक कहें तो भी पांच हजार बर्ष ही कहेंगे गीता जैनती का थोड़ा फरक करना पड़ता है शिव जैनती और गीता जैनती में फरक नहीं है क्रिशन जैनती का फरक पड़ेगा लक्षमी नराइन का वहीं संबत लिखना होगा यह भी विचार सागर मंतन करना होता है पबली को यह कैसे बताए लक्षमी नारायन का क्यों नहीं संबत दिखाते हैं बिकरम संबत दिखाते हैं बाकी बिकरमा जीत संबत कहां अभी तुम बच्चों को अच्छी तरह मालुम है भारत की हिस्ट्री जियोगरफी नई दुनिया का संबत भी दिखाना चाहिए नई दुनिया में राज्जे था आदी सनातन देवी देवताओं का तो उनका संबत भी कहेंगे हिसाब करेंगे तो उनको पांच हजार वर्ष हुआ यह सिद्ध कर बताने से कलब की आयू सिद्ध हो जाएगी और लाखों वर्ष जो लिखा है बह जूटा हो जाएगा यह बाते बाप आकर समझाते हैं जो मनुश्य स्रिष्ट्री का बीज रूप है स्रिष्ट्री के आदी मद्दे अंत को जानने वाला है लक्ष्मी नारायन की डिनाष्टी को पांच हजार वर्ष हुआ और सेंती सो पचास वर्ष हुए राम सीता को फिर आगे उनकी डिनाष्टी चली फिर बिकरम संबत शुरू होता है बिकरम राजा का जो संबत है वह भी राइट नहीं है बीच में कुछ वर्ष गुम है दोनों चाहिए पच्ची सो वर्ष इसलामी बोद्दी का भी थोड़ा समय पीछे शुरू होता है इन्होंने दो हजार वर्ष से अपना संबत दिया है तुम जानते हो हम सभी देवी देवता थे जो चक्कर लगाकर अब ब्रामन बने है यह हिष्ट्री जोगरफी अच्छी तरे समझानी है ब्रामन से फिर देवता बनते है हिष्ट्री जोगरफी समझते हो तो संबत भी समझना पड़े सीड़ी के चिक्तर में संबत लिखा हुआ है भारत का संबत ही गुम हो गया है जो पुजे थे उनका संबत ही गुम कर दिया है पुजारियों का संबत शुरू हो गया है देखो अशोक पिलर कहते हैं द्वापर में अशोक यनी शोक रहित तो कोई है नहीं अशोक पिल्लर तो आदा कलब सत्युक्तिरिता तक चलता है उनकी ये महिमा है शोक पिल्लर की महिमा नहीं है यहां तो दुख ही दुख है पशोक का होटल नाम रखा है परंतु है नहीं आदा कलब शन भंगूर सुक को अशोक कह देते हैं यहां अशोक कुछ है नहीं मास, मदीरा, गंद, खाते रहते हैं कुछ भी समझते नहीं कि हम दुखी कैसे हुई कारण क्या है अभी तुम समझते हो यह बाते सुनेंगे वहीं जो कलब पहले स्वर्ग में सुखी थे जो वहां थे नहीं वह सुनेंगे भी नहीं जिनोंने भक्ती पूरी की होगी वह कुछ न कुछ आकर शिक्षा लेंगे नालज को सुनकर लोग खुश होंगे चित्तर भी कलियर है संबत भी लिखा हुआ है ब्रमना विश्नु का जरम भी तो यहां होना चाहिए बाकी शंकर तो सुख्षम बतन का है और शिव है मूल बतन में सुख्षम मूल को भी जानते नहीं इसलिए शिव शंकर को मिला दिया है शिव है परंपिता परमात्मा शंकर है देपता दोनों को मिलाना सके अभी तुम बच्चों को कितनी समझ मिली है कितना नशा चड़ता है रात दिन यही तात लगी रहे कि लोगों को कैसे समझा में बे समझ को ही समझाया जाता है तुम समझते हो कि भारत पहले क्या था फिर डाउन फाल कैसे हुआ है दुनिया तो समझती हमने बहुत उंती की है आगे तो इतने बड़े महल बिजली आदी कुछ नहीं था अभी तो बहुत उंती में जा रहा है क्योंकि उन्हों को तो यह पता ही नहीं है कि यह जूटी है सच्ची उन्ती तो सत्यूग में थी यह समझाना है बे अपनी धुन में है तुम्हारी धुन अपनी ही है तुमको खुशी है तो बिशप का बेला जो डूबा हुआ था उनको हम बावा की नौलर्ज द्वारा सैल वेज कर रहे हैं बावा हमें सत्य नारायन की सुनाते हैं भक्ती मार्ग में तो अनेग कथाई सुनाते हैं तुम समझते हो कि बे सब जूटी कथाई हैं जिस से कोई फाइदा नहीं यह शास्तर आदी पढ़ते आए हैं फिर भी स्रिष्टी तो तमो परदान होती ही जाती है सीड़ी उतरते आए फाइदा क्या हुआ सिक लोगों का भी मिला लगता है बहां तलाब में सनान करते हैं वह गंगा जमना आदी को नहीं मानते हैं कुम के मिले पर सिक लोग नहीं जाते हैं बे अपने तलाब पर जाते होंगे उनका फिर खास प्रोग्राम होता है कभी उनको साफ करने भी जाते हैं सत्युग में तो यह बाते होती नहीं, सत्यूग में तो नधिया आदे, बिल्कुल साफ हो जाएंगी, वहां कभी गंगा जम्ना में गंद, किछड़ा नहीं पड़ता, वहां के गंगा जल और यहां के गंगा जल में, रात दिन का फरक है, यहां तो बहुत किछड़ा पड़ता है, वहां तो हर एक चीज फर्ष्ट गलास होती है तुम बच्चों को अब बहुत खुशी है कि हमारी राध्धानी ऐसी होगी हम फिर से पांच जार वर्ष बाद शिरिमत पर स्वर्ग की स्थापना कर रहे है नाम ही है स्वर्ग बेकुंट जिसमें लक्ष्मी नाराएन का रज्जे था शांती धाम अत्वा निर्वान धाम एक ही है तुम जानते हो कि हम शांती धाम में कैसे रहते हैं उपर में है शिवाबा फिर ब्रमा बिश्नु शंकर फिर देपताओं की माला फिर शत्रिय वेशे शुद्र निराकारी जहार से आतमाई नंबर वार आती रहती हैं जो सत्युग में आने वाले नहीं हैं बेपढ़ने के लिए कभी आएंगे नहीं हिंदू धरम ही जैसे अलग हो पड़ा है किसको पता नहीं कि आदी सनातन देवी देपता धरम था वह दरम कैसे और कब सापन हुआ किसको पता नहीं है तुमको यह नालज अब दीगी है कि दूसरों को भी समझाओ चित्तर तो बहुत सैज है कोई को भी समझा सकते हो कि इन्होंने यह राज्य कब और कैसे लिया और कितना समय तक रज्य किया राम सीता का भी होना चाहिए कि फलाने संबद से फलाने संबद तक इन्होंने रज्य किया पीछे फिर पतितर रज्याय शुरू हो जाते हैं यह देवताए हैं मुख्ये जिनकी पूजा होती है बास्त में महिमा सारी एक पूज्य की होनी चाहिए भक्ती मार्ग में तो सब को पूजते रहते हैं अपने अपने समय पर हर एक की महिमा होती है मंदिरों में जाकर पूजा आदी करते हैं परंतु उनको जानते बिलकुल ही नहीं अभी तुम समझाते हो तो सुनकर खुश होते हैं तब तो सेंटर्स खोलते हैं समझते हैं कि इस नौलज से हम देपता बनेंगे बाप ने गरीबों को आकर साहुकार बनाया है बाप आकर बच्चों को समझाते हैं बच्चे फिर औरों को समझाकर उनों का भग्यां खोले वर्ल्ड की हिस्ट्री जोगरफी अभी तुम बाप दवारा सुनते हो बह समझने से तुम सब कुछ जान जाते हो वर्ल्ड की हिस्ट्री जोगरफी तो जरूर वर्ल्ड का रचीता बीजरूप ही सुनाएंगी वही नालज़िफुल है वह है निराकार शिव देधारी को भगवान रचीता कह नहीं सकते निराकार ही सभी आतमाओं का पिता है बह बैठ आतमाओं को समझाते हैं मैं परमधाम में रहने वाला हूँ अभी मैं इस शरीर में आया हूँ मैं भी आतमा हूँ मैं बीजरूब नालजफुल होने कारण तुम बच्चों को समझाता हूँ इसमें आशिवाद किर्पा आदे की कोई बात नहीं है ना अलबकार सुक की बात है अलबकार का सुक तो लोग दे देते हैं एक को कुछ फायदा हुआ तो बस नाम चड़ जाता है तुम्हारी प्राप्ती तो 21 जनम के लिए है सो तो सिवाए बाप के ऐसी प्राप्ती कोई करा न सके 21 जनमों के लिए निरोगी काया कोई बना न सके भक्ती मारग में मनुश्यों को थोड़ा भी सुक मिलता है तो खुश हो जाते हैं यहां तो 21 जनम के लिए प्रालब्द पाते हैं तो भी बहुत है जो पुर्शात नहीं करते उनों की तकदीर में नहीं है तद्बीर तो सभी को एक समान ही करते हैं उस पड़ाई में तो कभी अलग टीचर भी मिल जाते हैं यह तो एक ही टीचर है भल तुम खास बैट समझाते होंगे लेकिन नौलज तो एक है सिरफ हर एक के उठाने पर मदार है यह भी एक कहानी है जिसमें सारा राज आ जाता है बाबा सत्य नरायन की कता सुनाते हैं तुम अंगे अक्रे यानि तित्थी तारीक सब सुना सकते हो कोई कोई सत्य नरायन की कता सुनाने वाले नामी ग्रामी होंगे उनको सारी कता कंट हो जाती है तु फिर यह सच्ची सत्य नरायन की कता कंट कर लो बहुत सहज है बाप पहले तो कहते हैं मन मना भब फिर बैठ हिस्ट्री समझाओ इन लक्षमी नरायन का तो संबत बता सकते हो ना आओ तो हम आपको समझामें कि बाप कैसे संगम युग पर आता है ब्रह्मा तन में आकर सुनाते हैं किसको ब्रह्मा मुक बंशावली को जो फिर देवता बनते हैं चुरासी जनम की कहानी है ब्रामन सो देवता बनते हैं पूरी नौलज है यह सुनकर फिर बैठ कर रपीट करो तो बुद्धी में सब आ जाएगा कि हम देवता थे फिर ऐसे चक्कर लगाया यह है सत्य नार रज्य लिया फिर कैसे गवाया कितना समय रज्य किया लक्षमी नारायन और उनका कुल घराना था ना सूर्य वंशी घराना फिर चंदर वंशी घराना फिर संगम पर बाप आकर शुदर वंशियों को ब्रामन वंशी बनाते हैं यह सची सची कता तुम सुन रहे हो सात्योग में लक्षमी नारायन के हीरे जवारों के महल थे अभी तो क्या है बाप ने यह तो कथा सुनाई है ना अब बाप कहते हैं कि मुझे याद करो तो खाद निकल जाएगी जितना खाद निकलेगी उतना उंच पद पाएंगे नंबर वार समझते हैं बाबा जानते हैं कि कौन- इरिती बुद्धी में धारन कर सकते हैं समझाने में कोई तकलीफ नहीं है बिलकुल सहज है मनुश्य से देपता बनना तो मशहूर है घड़ी यही सत्य नारायन की कथा सुनाते रहो वह है जूटी यह है सच्ची सेंटर पर भी सत्य नारायन की कथा सुनाते रहो बह मुरली सुनाते रहो तो बहुत सैज है कोई भी सेंटर चला सकते हैं परंतो फिर लक्षन भी अच्छे चाहिए एक दो में लून पानी नहीं होना चाहिए आपस में मीठे होकर नहीं चलते हैं तो आबरू यानि इज़त गबाते हैं बाप कहते हैं कि मेरी निंदा कराएंगे तो उच पद नहीं पा सकेंगे उन गुरू ने फिर अपने लिए कह दिया है अब तो वह कोई ठोर बताते नहीं ठोर बताने वाला तो एक ही है उसकी निंदा कराएंगे तो नुकसान के भागी बन जाएंगे फिर पद भी ब्रष्ट हो परता है काला मू करते हैं तो अपनी सत्या नाश करते हैं ऐसे भी हैं जो हार खा लेते हैं फिर कोई तो सचाई से लिखते हैं कोई जूट भी बोलते हैं अगर सची कथा सुनाते रहे तो बुद्धी से जूट निकल जाए ऐसी चलन नहीं चलने चाहिए जिससे बाप की नि जिनकी ऐसी अवस्ता है वह जहां भी जाते हैं तो ऐसी ही चलन चलते हैं खुद भी समझते हैं कि हम सुदर नहीं सकेंगे तो फिर राय दी जाती है घर गरश्ट में रहो जब धार ना हो जाए तब फिर सर्विस करना घर में रहेंगे तो तुम्हारे उपर इतना पाप नहीं चड़ेगा यहां फिर ऐसी कामन चलन चलते हैं तो निंदा करा देते हैं इस से तो गरस्त विवार में कमल फूल समान रहना अच्छा है अच्छा मीठे मीठे सिकना दे बच्चों परती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मोर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी बाप दादा को शर्दा बरी प्रेम बरी नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा इस मीठी मीठी मुरले के लिए धारना के लिए मुख्य सार नमबर एक अंदर से जूट निकल जाए उसके लिए सदा सत्य नरायन की कथा सुननी और सुनानी है कभी ऐसी चलन नहीं चलनी है जो बाब की निंदा हो नमबर दो आपस में बहुत मीठा होकर रहना है कभी लून पानी नहीं होना है अच्छे लक्षन धारन कर फिर सेवा करनी है बर्दान ब्रामन जीवन में बदाईयों की पालना द्वारा सदा ब्रीदी को प्रापत करने वाले पदमा पदम भग्यवान भव संगम युग पर विशेश खुश्यों भरी बदाईयों से ही सरब ब्रामन ब्रीदी को प्रापत कर रहे हैं ब्रामन जीवन की पालना का अधार बदाईया है बाप के सबरूप में हर समय बदाईया है शिक्षक के सबरूप में हर समय शाबाश का बोल पास्विद अनर बना रहा है सद्गुरू के रूप में हर श्रिष्ट करम की दुआईं सहज और मोज वाली जीवन अनुभव करा रही है इसलिए पदमा पदम भग्यवान हो जो भग्यविटाता बगवान के बच्चे संपूरन भग्यवान के अधिकारी बन गए सलोगन सच्ची सेवा द्वारा सरव की अशिवाद प्रापत करने वाले ही तकदीरवान है सच्ची सेवा द्वारा सरव की अशिवाद प्रापत करने वाले ही तकदीरवान है ओम शान्ती